Hello student, Study Medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो जो स्टूडेंट UP bsc nursing का 2024 में तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो उत्तर प्रदेश में जो एग्ज़ाम होता है ABVMU KGMU का, उसका 2024 में फॉर्म कब से स्टार्ट होगा, इसकी एंट्रेंस एग्ज़ाम कब होगी, इसकी तैयारी कैसे करनी चाहिए, इसका सिलेबस क्या रहेगा, इसका पेपर का जो पैटर्न होता है वो क्या रहेगा, गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन के लिए आखिर आप लोगों को कितना मार्क्स लाना होगा, संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपका नोटिफिकेशन टेलीग्राम पे भी मिलता रहे तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए जिसका नाम है Study Medium. तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस फॉर्म को कौन-कौन से स्टूडेंट भर सकते हैं। तो वैसे स्टूडेंट जो ट्वेल्व पास आउट हैं या फिर इस बार एग्ज़ाम देने वाले हैं ट्वेल्व का, वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। और जिनकी मिनिमम एज सेवनटीन ईयर्स है वही इस फॉर्म को भर सकते हैं। ओके, तो अब हम बात करते हैं इसका एग्ज़ाम का पैटर्न पे। तो इस एग्ज़ाम में जो है टोटल आपका टू हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हर एक क्वेश्चन पे आपको वन मार्क्स मिलेगा, यानी टू हंड्रेड क्वेश्चन का एग्ज़ाम होता है और टू हंड्रेड मार्क्स का, जिसमें से आपको Physics से फोर्टी क्वेश्चन, Chemistry से फोर्टी क्वेश्चन, Biology से फोर्टी क्वेश्चन, पीसीबी से टोटल वन हंड्रेड ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा आपको नर्सिंग एप्टीट्यूड में फोर्टी क्वेश्चन, इंग्लिश से ट्वेंटी क्वेश्चन और एक सब्जेक्ट होता है जीके से ट्वेंटी क्वेश्चन। ओके, इधर आपको एट्टी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपका पीसीबी से जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो अलेवन और ट्वेल्व पे ही आधारित होता है। ये क्वेश्चन इजी रहता है, ज़्यादा टफ नहीं होता। और ये जो नर्सिंग एप्टीट्यूड है ये भी आपका क्वेश्चन इजी ही रहेगा। और इंग्लिश ग्रामर जो है और जीके, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। ओवरऑल देखा जाए तो बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप लोग सही से इसकी तैयारी करोगे तो गवर्नमेंट कॉलेज में आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। और इस एग्ज़ाम में निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। और अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज में सीट चाहिए तो आप लोगों को टू हंड्रेड में से वन हंड्रेड फिफ्टी प्लस मार्क्स लाना होगा। ओके, और इस एग्ज़ाम में जो पेपर का लैंग्वेज होता है वो इंग्लिश रहता है, इसमें हिंदी लैंग्वेज का क्वेश्चन नहीं रहता है। तो अब हम बात करते हैं कि ABVMU/KGMU का जो दो हज़ार चौबीस में फॉर्म है वो कब आएगा। तो दो हज़ार चौबीस में इसका जो फॉर्म है वो एक्सपेक्टेड डेट है इसका अप्रैल का फर्स्ट वीक, यानी मार्च का लास्ट या अप्रैल के फर्स्ट तक इसका जो है वो फॉर्म आ जाएगा, मार्च के लास्ट वीक या अप्रैल के फर्स्ट वीक तक। ओके, और इसका जो एग्ज़ाम होगा वो अप्रैल के लास्ट तक, यानी जैसे ही आपका फॉर्म निकलेगा उसके वन मंथ बाद ही आप लोग का एग्ज़ाम हो जाएगा। यानी फॉर्म निकलने के बाद आप लोगों को मात्र वन मंथ दिया जाएगा इसकी तैयारी करने के लिए, और वन मंथ में इतने सारे सब्जेक्ट की तैयारी करना पॉसिबल नहीं है, तो आप अभी से तैयारी में लग जाइए। छः सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इतने सारे सब्जेक्ट का ओवरऑल एक बार सभी को अच्छे से पढ़ने के लिए आपको इतना टाइम बहुत ही कम है। तो अभी से आप लोग तैयारी में लग जाइए, आपका सिलेक्शन होगा। अगर आप सोच रहे हैं फॉर्म निकलने के बाद तैयारी करेंगे तो बिल्कुल ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि फॉर्म निकलने के बाद आपको टाइम बिल्कुल नहीं दिया जाएगा तैयारी करने के लिए। अगर आप लोग गवर्नमेंट कॉलेज में हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन चाहते हो तो आप हमारे ऐप से जुड़िए जिसका नाम है Study Medium. इसमें आपको 12,000 Objective Question का एक क्वेश्चन बैंक मिलेगा। पिछले साल इस क्वेश्चन बैंक को जितने भी स्टूडेंट लिए थे सभी का सिलेक्शन हो गया है, क्योंकि क्वेश्चन सारा हमारे क्वेश्चन बैंक से ही पूछा गया था, एक भी क्वेश्चन इसे बाहर नहीं पूछा गया था। इसमें सबसे ज़्यादा रिपीटेड वाले क्वेश्चन रहेंगे, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। इसमें all subject physics, chemistry, biology, English, GK और नर्सिंग एप्टीट्यूड सभी कुछ आपको मिलेगा। मोस्ट इंपोर्टेंट नर्सिंग एप्टीट्यूड जो आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। तो सभी लोग जाइए इस क्वेश्चन बैंक को परचेज कर लीजिए और आज से ही तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए, तो हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ये क्वेश्चन बैंक हमारे ऐप में मिलेगा। ऐप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है जिसका नाम है Study Medium. अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए Helpline नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो या कॉल करके भी कोर्स को परचेज कर सकते हो। एक नाम मात्र फी के साथ आपको Available होगा टू नाइन नाइन में, इससे सस्ता आपको कहीं वहीं नहीं मिलने वाला है। तो इस नंबर पे आप डायरेक्ट फ़ोन पे या गूगल पे करके भी कोर्स को परचेज कर सकते हो। तो जितना भी टाइम है आप अभी से इस क्वेश्चन बैंक को पढ़ लीजिए। अभी से पढ़ोगे तो आपको प्रॉपर टाइम मिल जाएगा रिवीजन करने का और सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो इस एग्जाम के रिगार्डिंग अगर कोई अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको इसी चैनल में वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।